नमस्कार सातियों स्वागते आपके अपने यूटूब चैनल RBSC with HSM में प्रारंभीक शिक्षा विबाग राजस्तान सरकार की द्वारा प्री डियलर्ड एक्जामिनीशन 2020 प्रारंभीक शिक्षा में डिप्लोमा सामानने अत्वा संस्कृत प्रवेश परिक्षा 2020 में ओनलाइन आविदन करने की अंतिम्तिती बढ़ा दी गई है इस वीडियो के माध्यम से हम अंतिम्तिती एवं काउंस्लिंग कारेकरम के संदर्व में विस्तार प्रोक चर्चा करेंगे सबसे पहले हमें लोगिन होना होगा प्रारंभिक सिक्षा विभाक राजस्तान सरकार की वेबसाइट पर इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रेप्शन बॉक्स में उपलब्द करा दिया गया है जेसे हम वेबसाइट पर लोगिन होंगे हमें इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा प्री डियलाइड 2020 के ओनलाइन आवेदन की अंतिम्तिती बढ़ाकर 29 जुलाई 2020 की गई अब हम ओनलाइन आवेदन 29 जुलाई 2020 तक कर सकेंगे जेसे हम वेबसाइट को स्क्रोल करेंगे स्क्रोल करने की दोरान हमें काउंसलिंग नोटिफिकेशन का लिंक दिखाए देगा इस लिंक पर जेसे हम क्लिक करेंगे क्लिक करते ही एक पीडे फाइल डाउनलोड होगी इस PDF को डाउनलोड करके इस प्रकार आसानी से देखा जा सकता है काउंसलिंग कलेंडर प्रीडियलेड परिक्षा 2020 के परिणाम उपरांत परवेशेतु दिनांग 18.9.2020 से अधिकरित काउंसलिंग वेब साइट प्रीडियलेड.org पर ओनलाइन पंजियन एवं काउंसलिंग प्रक्रिया का आयोजन किया जाएगा सभी संबंदितों को सुचित किया जाता है कि भहुष्य में ओनलाइन काउंसलिंग को लेकर किसी भी तिथी इत्यादी में संशोधन अथवा जानकारी के लिए अधिकरित बैप साइट प्रीडियलेड.org का नेमित आउलोकन करते रहें इसी उद्देशे से प्रतक से समाचार पत्रों में विज्यापन प्रकाशन नहीं किया जाएगा तो यहाँ पर विशेश तत्य हैं ध्यान देने कि काउंसलिंग के समंद में किसी भी परकार की जानकारी समाचार पत्रों में विज्यापन के माध्यम से नहीं दी जाएगी समस्त जानकारी pre-dlr.org बैपसाइट पर दी जाएगी तो इस तरह से हम बैपसाइट से निरंतर जौग लोकन हो करते रहेंगे और इसी के साथ में नई अफडेट पाने के लिए RBCV TCHSM चैनल को भी सब्सक्राइब किया जा सकता है अब बात कर लेते हैं ओनलाइन काउंसलिंग के चरण के संदर्प में अधिक्रित बैपसाइट पर पंजियन रजिस्टेशन करवाना 18.9.2020 से 30.9.2020 पंजियन शुल्क रासी 3,000 रुपे का भुपतान इमित्र, क्रेडिट, डेविट कार्ड या नेट बेंकिंग के अतरिक्त HDFC बेंक के माध्यम से कर अध्यापक सिक्षा संस्ता या संस्तान के लिए सूची की उपलब्दता ओनलाइन विकल्प देना 18.9.2020 से 30.9.2020 तक रहेगा प्रथम काउंसलिंग में आवंटित अध्यापक सिक्षा संस्ता या संस्तान की सूचना 5.10.2020 को दी जाएगे परवेशेतु शेशुल करासी बेंक में जमा करवाना 7.10.2020 से 15.10.2020 प्रथम काउंसलिंग परश्षाद आवंटित अध्यापक सिक्षा संस्ता संस्तान में रिपोर्ट करने की तिथी 7.10.2020 से 15.10.2020 अपवाड मुमेंट है तू आवेदन हम 20.10.2020 से 21.10.2020 तक कर सकते हैं अपवाड मुमेंट में आवंटित अध्यापक सिक्षा संस्तान की सूचना 25.10.2020 तक दी जाएगे अपवाड मुमेंट पस्चात अध्यापक सिक्षा संस्तान या संस्तान में रिपोर्टिंग कर सकेंगे 26.10.2020 से 31.10.2020 तक तो इस तरह से counseling का जो कारिक्रम है 18-9-2020 से प्रारम होगा और 31-10-2020 तक ये हैं जारी रहेगा अब बात कर लेते हम महत्पुन तितियों के संदर्ब में तो जैसे हम login होंगे, login होते हैं हमारे सामने सबसे पहले date of commandments meant of willing online application for online आवेदन की जो परकरियों 15-6-2020 से प्रारम होई थी, अब इसकी तिति को बढ़ा दिया गया है तो हम last date deposit यानि फीज जमा कराने की अंतिम तिति 29-7-2020 कर दी गई है और last date of filling online application form और application form भणने की last तिति 37-2020 कर दी गई है date of examination परिक्षा की जो तिति है 38-2020 रहेगी admit card upload होंगे 16-8-2020 को result declare होगा 11-9-2020 को तो यह result declare तिति हैं वो भी घोशित कर दी गई है counseling registration 18-9-2020 से प्रारम होगा और यह है last counseling जो day होगी 30-9-2020 होगी college allotment हो जाएगा 5-10-2020 को और college reporting last date होगी 15-10-2020 को और upload moment 20 और 21-10-2020 को रहेगा तो इस तरह से विस्तरित जो कारिक्रम है pre-dailer examination 2020 के संदर्ब में जारी कर दिया गया है latest news पाने के लिए आप rbcv tachasam channel को subscribe करिए like करी तदा bell icon को press करें फिर मिलेंगे एक नई update के साथ तब तक बने रहे rbcv tachasam के साथ जहिंद जह भारत